हेलो गाइस, सभी का स्वागत है करंट अपडेट यूट्यूब चैनल में। तो आपने टाइटल पढ़ा ही होगा कि इस वीडियो में हम देखेंगे नोडल Zone क्या होती है और Burning Zone क्या होती है। बेसिकली ये दोनों पार्ट है rotary kiln की, किसी के rotary kiln के ये दोनों पार्ट है। तो आज हम देखेंगे क्या है नोडल जोन्स और Burning जोन्स और इससे कौन से इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स बनते हैं सीमेंट के, ठीक है। तो उससे पहले नोडल जोन्स देखने से पहले और Burning Zone देखने से पहले आपको देखना पड़ेगा सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। उसकी मैंने लिंक दे दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे मैंने Dry Process और wet process दोनों के अलग-अलग वीडियो बनाए थे और काफ़ी अच्छे से समझाए उस वीडियो में, ठीक है। तो अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर ये जो डायग्राम दिख रही है ये है rotary kiln की डायग्राम। किसकी? rotary kiln की डायग्राम। तो अभी इसमें क्या होता है, रॉ मटेरियल जो ऊपर से आता है वो यहाँ पे स्टोरेज टैंक्स पे फॉर एग्जांपल स्टोर किया जाता है, फिर इस स्टोरेज टैंक से यहाँ पे rotary kiln में डाला जाता है। यह है पूरी रोटरी, rotary kiln की डायग्राम। और उसी के साथ यहाँ से स्लरी इनलेट की जाती है rotary kiln में। और पहले जो वाला Zone लगता है, सबसे पहले लगता है ड्राई Zone, मतलब यहाँ पे पूरा जो प्रोडक्ट है वो ड्राई रहता है। उसके बाद में आता है यहाँ पे नोडल Zone, ठीक है। और उसके बाद में आता है यहाँ पे Burning Zone. यहाँ से प्रोसेस होते होते यहाँ पे फिर नीचे कूलिंग के लिए जाता है और यहाँ पे क्लिंकर फॉर्म होता है, ठीक है। तो अभी हम इस वीडियो में देखेंगे क्या है नोडल Zone और यहाँ पे Burning Zone. आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि जो Burning Zone है वो यहाँ पे रहता है और जो नोडल Zone है वो यहाँ पे रहता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ये जो rotary kiln की डायग्राम है इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अभी ये जो rotary kiln की डायग्राम आपको दिख रही है आपके स्क्रीन के ऊपर, इसका जो डायमीटर रहता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में काफ़ी बार पूछता है इस rotary kiln का डायमीटर क्या है। तो इसका डायमीटर रहता है 2.50 टू 3 मीटर। कितना डायमीटर कितना रहता है? 2.50 टू 3 मीटर, ठीक है। उसके बाद में 1 मिनट, तो कितना रहता है इसका डायमीटर? 2.50 टू 3 मीटर। उसके बाद में अगर इसकी लेंथ देखिए पूरी की पूरी यहाँ तक से यहाँ तक, इसकी लेंथ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी लेंथ रहती है 90 टू 120 मीटर। कितने? 90 टू 120 मीटर इसकी क्या रहती है? लेंथ रहती है। डायमीटर कितना रहता है? 2.50 टू 3 मीटर। उसके बाद में इसका वॉल्यूम कितना है, ये जो पूरा का पूरा आपको दिख रहा है इसका वॉल्यूम कितना है, इसका वॉल्यूम रहता है 70.63 मीटर क्यूब। क्या रहता है? 706.3 मीटर क्यूब। किसका? It's rotary kiln का। उसके बाद में अभी यहाँ पे कुछ ये ग्रेडियंट पे इसको रखा गया है, यहाँ पे आपको स्लोप दिखता होगा, ठीक है। ये जो आपको स्लोप दिख रहा है इस, इस ग्रेड, ये ग्रेडियंट कितना है ये एग्जाम में पूछते हैं। तो इसका जो ग्रेडियंट है अभी वन मिनट, अभी ये जो आपको ग्रेडियंट दिख रहा है ये वाला, ठीक है, इसका ग्रेडियंट कितना रहता है rotary kiln का, अगर एग्जाम में पूछे इसका ग्रेडियंट कितना है तो वह रहता है one in twenty to one in thirty. कितना रहता है? One in twenty to one in thirty इसका ग्रेडियंट रहता है। उसके बाद में ये जो rotary kiln है ये कंटिन्यूसली रिवॉल्व हो जाती है। ये जो है यहाँ पे बोला है यहाँ पे रोटेटिंग अरेंजमेंट, तो ये जो लॉन्जिट्यूडनल एक्सिस है वहाँ पे कंटिन्यूसली रोटेट हो जाती है। तो इस ये कितने स्पीड पर रोटेट होती है, तो इसका रोटेशन स्पीड है थ्री राउंड पर मिनट। कितना? थ्री राउंड पर मिनट पे क्या होती है, रोटेट होती है। तो आपको इतने जो सारे मैंने पॉइंट बताए आपको अच्छे से याद में रखने हैं, क्योंकि एग्जाम में अगर पूछा जाता है तो यही पूछा जाता है, ठीक है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऑप्शन दिए जाते हैं आपको, डायमीटर क्या है, लेंथ क्या है, वॉल्यूम क्या है, तो आपको इस पॉइंट को भी ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अभी चलते हैं हम नोडल के जोन की तरफ। तो अभी नोडल जोन क्या है, क्या नोडल जोन क्या है, तो नोडल जोन की सिंपल मैंने लिखा है यहाँ पे कुछ। In this zone the calculation of limestones occurs and lime get disintegrated into two parts. मैंने क्या लिखा है यहाँ पे कि इन this zone में, इस जोन में कैलकुलेशन होता है किसका, लाइमस्टोन का कैलकुलेशन होता है, और इस कैलकुलेशन की वजह से जो लाइम है वो डिसइंटीग्रेटेड मतलब दो भाग में डिवाइड हो जाता है। कौन से कौन से दो भाग में, एक तो लाइम और एक कार्बन डाइऑक्साइड। क्या, क्या कौन से कौन से दो भागों में डिवाइड हो जाता है, लाइम और एक कार्बन डाइऑक्साइड। तो अभी ये जो लाइम और कार्बन डाइऑक्साइड डिवाइड होता है तो यहाँ पे एक रिएक्शन होती है, उस रिएक्शन को आपको अच्छे से याद में रखना है, वो एग्जाम में पूछी जाते, जाती है, ठीक है। तो लाइमस्टोन को कैसे लिखते हैं अपन, सी ए सी ओ थ्री लिखते हैं लाइमस्टोन को अपन। अगर इसको हीट दी मतलब इसका कैलकुलेशन किया, क्या किया, कैलकुलेशन, तो इससे एक प्रोडक्ट बनता है, कौन से कौन से, लाइम और कार्बन डाइऑक्साइड। तो लाइम को हम कैसे लिखते हैं, C E O, calcium oxide, okay. उसके बाद में यहाँ पे आता है सी ओ टू, यहाँ पे क्या हो जाता है, इवॉल्व हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे जब सी ए सी ओ थ्री को हीट दिया जाता है यानी कैलकुलेशन किया जाता है, तब सी ए ओ अलग हो जाता है एक प्रोडक्ट, और वहाँ से जो सी ओ टू है कार्बन डाइऑक्साइड वो यहाँ से इवापोरेट हो जाता है, ठीक है। अभी ये जो सी ओ टू यहाँ से इवापोरेट होता है, इसकी वजह से क्या होता है कि नूडल्स फॉर्म होते हैं। क्या होता है form, noodles, not noodles, it's nodules form होते हैं यहाँ पे, क्योंकि सी ओ टू इवॉल्व हुआ इसकी वजह से यहाँ पे होती है सी ओ टू नोडल्स फॉर्म होते हैं। तो इतनी बातें आपको इस नोडल जोन से याद रखनी है। इसमें क्या होता है कि लाइमस्टोन क्या होता है कि डिसइंटीग्रेट होता है टू पार्ट्स में, कौन से कौन से, लाइम और कार्बन डाइऑक्साइड। कौन से कौन से, लाइम और कार्बन डाइऑक्साइड में डिसइंटीग्रेशन होता है कहाँ पे, इस नोडल जोन में, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं Burning Zone.
Burning zone सबसे इंपॉर्टेंट जोन है, ठीक है, इससे ही आपको इंपॉर्टेंट वाले कंपाउंड मिलते हैं सीमेंट के। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, in this zone the ingredients of calcareous and agricultural material that is limestone, alumina, iron oxide get united with each other at very high temperature and this process is called the fusion. इस जोन में क्या होता है कि जो कैलकेरियस मटेरियल है और जो एग्रीकल्चरल मटेरियल है लाइक लाइमस्टोन है, एल्यूमिना है, आयरन ऑक्साइड है, इन सभी मटेरियल को यूनाइटेड मतलब एक किया जाता है, ठीक है, काफ़ी हाई टेम्परेचर पर, ठीक है, उससे क्या होता है, एक प्रोडक्ट बनता है, ठीक है, उसी प्रोसेस को क्या कहते हैं, फ्यूजन कहते हैं। अभी इस Burning Zone में आप आपने को चार प्रोडक्ट मिलते हैं। कितने? चार प्रोडक्ट मिलते हैं। वही चार प्रोडक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है सीमेंट के लिए। हम देखेंगे वो चार प्रोडक्ट अभी कौन से कौन से मिलते हैं। तो सबसे पहले केमिकल रिएक्शन यहाँ पे होती है। मैं केमिकल रिएक्शन के बारे द्वारा आपको बताऊंगा कि कौन से कौन से चार प्रोडक्ट निकलते हैं, क्योंकि केमिकल रिएक्शन भी इंपॉर्टेंट है और जो प्रोडक्ट है वो भी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि यहाँ पे पहली रिएक्शन होती है twice C A O plus S I O two, इसको अगर कॉम्बिनेशन किया जाए तो इसका क्या होता, C A two S I O four, मतलब ये क्या है, ये है सी टू एस, मतलब डाई कैल्शियम सिलिकेट। क्या है, डाई कैल्शियम सिलिकेट। किससे फॉर्म हुआ, दो कार्बन डाइऑक्साइड, ओके सॉरी दो कैल्शियम ऑक्साइड, ओके दो सिलिकॉन ऑक्साइड, दो कंपाउंड कैल, कैल्शियम ऑक्साइड के सिलिकॉन ऑक्साइड के अगर फॉर्म हुआ तो उससे क्या बना, कैल्शियम सिलिकेट बना। क्या बना, कैल्शियम सिलिकेट, तो इसे सी टू एस भी कहते हैं। उसके बाद में दूसरी प्रोसेस कौन सी होती है, इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये है कैल्शियम ऑक्साइड और ये है सिलिकॉन डाइऑक्साइड, ये है कैल्शियम ऑक्साइड, ये है सिलिकॉन डाइऑक्साइड, ठीक है। इन दोनों से बना है C A S I O four, मतलब सी टू एस, मतलब कैल्शियम डाइसिलिकेट। अभी दूसरा कौन सा है, मैं थोड़ी इंक चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो दूसरा कौन सा है, तो दूसरा कौन सा है, दूसरा भी इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है। तो दूसरे यहाँ पे भी, यहाँ पे क्या होता है कि तीन पार्ट आते हैं कैल्शियम ऑक्साइड के। कितने, तीन पार्ट आते हैं कैल्शियम ऑक्साइड पे, प्लस एस आई ओ टू का सेम वही प्लान, मतलब सिलिकॉन डाइऑक्साइड का वही मेंबर। उसके बाद में इनके साथ इन दोनों की रिएक्शन से बनता है C A three S I O five. क्या, C A three S I O five मतलब ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, मतलब कैल्शियम सिलिकेट। क्या, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, इसे कैसे कैसे लिखते हैं, सी थ्री एस बनता है।
Tri calcium silicate. अभी तीसरी वाली कौन सी है, तीसरी वाली कौन सी है? तो तीसरी वाली पे क्या होता है कि सेम यहाँ पे थ्री सी ए ओ मतलब तीन कैल्शियम ऑक्साइड प्लस अभी यहाँ पे एस आई ओ टू मतलब सिलिकॉन डाइऑक्साइड नहीं आता है। अभी इस दो इसमें S I O two, S I O two आए, लेकिन यहाँ पे आता है A L two O three aluminium oxide. तो इससे क्या बनता है, इससे बनता है C A three A L two O three, मतलब बना है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। क्या बना है यहाँ पे, ये रहा tri calcium aluminate C three A. क्या बनता है यहाँ पे, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। ठीक है, तो हमने कौन से कौन से देखे, डाई कैल्शियम सिलिकेट देखा, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट देखा, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट देखा, और चौथा जो बनता है यहाँ पे, अभी यहाँ पे तो दो बने, दो कंपाउंड लिए थे कैल्शियम ऑक्साइड पे, यहाँ पे लिए थे तीन कंपाउंड, यहाँ पे लिए थे तीन कंपाउंड, अभी चौथे पे लेते हम चार कंपाउंड कैल्शियम ऑक्साइड के, मतलब चार सी ए ओ। अभी ये ऐसा A L two O three plus F E two O three ferrous oxide मतलब आयन, तो इससे क्या बनता है C A four plus A L two F E two और एफ ई टू और ओ टेन। ठीक है, ये जो है मैं बता रहा हूँ आपको, ये जो केमिकल नाम लिख रहा हूँ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ये इसका डाइकैल्शियम सिलिकेट का क्या नाम है, केमिकल फार्मूला क्या है, ट्राइकैल्शियम सिलिकेट का केमिकल फार्मूला क्या है, ये सब पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैं इसको काफ़ी इंपॉर्टेंट और अच्छे से याद में रखिए। तो यहाँ पे जब four C A O, A L two O three और F E two O three एक हुए तो क्या बना, C A A four, A L two, F A two O ten. तो ये क्या है, ये है टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनेट फेराइट। क्या है, टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनियम फेराइट। ठीक है, क्या है, टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनियम फेराइट। तो इसे ही कहते हैं हम बोगीज कंपाउंड। इन सभी को क्या कहते हैं हम, बोगीज कंपाउंड। वन मिनट, हम इन सभी को क्या कहते हैं, इन सभी को कहते हैं हम बोगी कंपाउंड। पूरे civilengineering में यही पूछते हैं कि कौन से बोगीज कंपाउंड है सीमेंट के। तो ये जो चार है, dicalcium silicate, tricalcium silicate, tricalcium aluminate और टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनेट फेरेट, ये चार जो है ये बोगिस कंपाउंड है। और इन बोगिस कंपाउंड का ये जो केमिकल फार्मूला है ये काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है। इसके मैं, इसके ऊपर मैं स्पेशल वीडियो बताऊंगा कि इसको कैसे याद में रखना है। लेकिन ये जो चार प्रोडक्ट है ये सिर्फ बनते हैं Burning Zone में।
ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे Burning Zone में ये जो प्रोडक्ट बनते हैं, क्लिंकर्स बनते हैं, तो ये क्लिंकर्स क्या है, काफ़ी रैपिडली सेट हो जाते हैं। तो उनकी जो रैपिडली सेटिंग है उसको अवॉइड करने के लिए यहाँ पे दो टू तीन परसेंट में जिप्सम ऐड किया जाता है। क्या? जिप्सम, इसको भी याद में रखना, ठीक है। तो ये रहा सिंपल Burning Zone और, अ, नोडल जोन। तो Burning Zone में का नोडल जोन से इंपॉर्टेंट है Burning Zone, क्योंकि Burning Zone से ये चार प्रोडक्ट निकलते हैं। तो आपको इन चार प्रोडक्ट की केमिकल रिएक्शन मैंने बताई, इसको आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, ठीक है। तो दैट्स इट फॉर टुडे। तो मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Have a good day, bye bye.